नवस्कार दोस्तों, मैं हूं रंजीत कुमार और आपने क्लिक किया है अपने यूटीब चैनल बॉलेवड बलंड पर टाइगर जिन्दा है जी हाँ यही नाम है सलमान खान की आने वाले फिल्म का जैसा कि आप जानते हैं कि सलमान खान 2012 में एक थार टाइगर फिल्म की थी जिसमें उनके आउपाउजिट हेरोईं थी काटरीना कैब तो दोनों एक वार फिर इस मूवी में टाइगर जिन्दा है के जरीए आ रहे हैं और आप ये भी जानते हैं कि दोनों की लव स्टोडी के चर्चे काफी रहे हैं तो एक वर फिर सलमान खान ने काटरीना कैब के साथ अपने एक तस्वीर भी ट्विटर पर अपलोड की है जिसे देखकर वो काफी एकसाइटेड है तो मैं आपको बताता हूँ कि इस फिल्म की फिलार शोटिंग चल रही है मुरको में मुरको की खूबसूरत वादियों में चल रही है कुछ फोटोग्राफ इसके निर्देसक अली अबबास जाफर ने अपलोड की है अपने ट्विटर हैंडल पर तो इससे पता चलता है कि वहाँ पर एक्शन फिल्म फिल्म आया जा रहा है फिलाल जिन्दा है टाइगर की और एक था टाइगर के फिल्म के डाइरेक्टर थे कवीर खान जिया लेकिन इस बार जिन्दा है टाइगर को निर्देसित कर रहे हैं अली अवस जाफर बने ये वो डाइरेक्टर हैं जिन्होंने सुल्तान फिल्म को डिरेक्ट किया था तो इस वार डिरेक्टर बदल गया है कबीर खान जहां जो की ईद पर आने वाली ट्यूब लाइट फिल्म है उनको निर्देशित कर रहे है सल्मान खान बोलेकर तो वहीं अली अवस जाफर सुल्तान के बाद जिन्दा है टाइवर को निर्देशित कर रहे है यानि इस साल आप सल्मान खान के साथ दो फिल्म में देख सकते हैं उमीद की जारी कि तीसरी फिल्म भी उनकी रिलीज हो लेकिन ये दो डेट तो कंफर्म है एक तो ईद में और साल के अंध में जिन्दा है टाइगर यानि इस बार तो भाईया बॉक्स और इस पर सिर्फ भाई जान ही नजर आने वाले है इस फिल्म की एक कहानी के बारे में थोड़ी बहुत बता दूँ ये एकचुली एक था टाइगर की फिल्म का सिक्वल है एक था टाइगर आपने देखी ही होगी भाईया आप लोग सल्मान खान के फैन है तो एक भी फिल्म तो छोड़ेंगे नहीं जैसा कि मैं नहीं छोड़ता पहला दिन पहला शो हो सके तो मैं पहला टिकट की लेनी की कोशिश करता हूँ सल्मान खान का भाई मैं इतना बड़ा फैन हूँ तो उस फिल्म में उन्होंने एक रौ एजेंट की भूमी का निभाई थी जहां कि विदेशों में घूमते रहते हैं मने एक तरह से बोल सकते हैं हालिवोड की फिल्म जो जेम्स पॉंड की तरह काफी एक्शन से भरपूर फिल्म थी वो इसी फिल्म का आगी की कहानी है एक तरह के यह स्री चल रही है हो सकता है कि जिन्दा है टाइगर जिन्दा है के बाद एक और टाइगर आ जाए भे मुवी तो हम लोग तो इंतिजार करने हैं कि भाई साल दर साल ऐसे ही जलमान खान की मुवी आती रहे और हम लोग एंजोई करते रहे तब तक के लिए आपको करना गया हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना है सब्सक्राइब जरूर करिए और लाइक भी करिए कमेंट भी करिए तब तक के लिए बादाए